इसे बनाने के लिए एक कढ़ाई ले ली है। इसमें दो चम्मच घी डाल रही हूँ। घी थोड़ा सा गर्म हो गया है। अब इसमें गेहूं का आटा डाल देते हैं। ये लगभग तीन चम्मच गेहूं का आटा है। चम्मच मैंने जो हमारा सादा घर का चम्मच होता है वही चम्मच लिया है और इसे आप लगातार चलाते रहते हैं। हमें इसे धीमी आंच पर सेकना है। आप चाहें तो घी की जगह बटर भी डाल सकते हैं। मुझे पाँच मिनट हो गए हैं इसे धीमी आंच पर सेकते हुए। जब तक कि आटे का कच्चापन दूर नहीं हो जाता है तब तक इसे सेकते रहना है। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं। आटा ठंडा हो रहा है तब तक हम उसी कढ़ाई में दूध ले लेते हैं। यहाँ मैंने एक लीटर दूध लिया है। इसमें अच्छे से उबाली आने के बाद आंच को हम मीडियम कर देते हैं और दूध को गाढ़ा होने के लिए छोड़ देते हैं। गाढ़े दूध में smoothie का स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। अब जो हमारा आटा सेका हुआ रखा था हमने, वो थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अब इसमें रूम टेम्परेचर पर जो दूध हमारे पास अलग से है वो हम डाल देते हैं। ये एक कटोरी दूध इसमें डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें कहीं भी गुठली ना रहे, इसका हमें ध्यान रखना है। बैटर को हमें एकदम स्मूथ बनाना है। ये देखिए, एकदम स्मूथ बैटर तैयार हो गया है। इधर हमारा दूध गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम थोड़ी सी शक्कर डाल देते हैं। शक्कर आप अपनी स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। दूध को थोड़ी देर और उबलने देते हैं जब तक कि शक्कर अच्छे से मिक्स न हो जाए। अब हमने जो आटे का मिश्रण तैयार किया था उसे डाल देते हैं।
हमें यहाँ ध्यान रखना है कि जैसे ही हम इस बैटर को डालेंगे, लगातार चलाते रहना है, क्योंकि उबलते हुए दूध में जब हम इस तरह का बैटर डालेंगे तो गुठली बनने के चांसेस होते हैं। इसे हमें एक हाथ से चलाते रहना है और एक हाथ से हम बैटर डालेंगे। ये पूरा बैटर डल गया है और इसे अब लगातार चलाते रहना है। ये एक पारंपरिक व्यंजन भी है जिसे हम दूध कढ़ी के नाम से भी जानते हैं। आप यदि मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही आप सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। आगे भी और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपको मिलती रहेंगी। दूध गाढ़ा होने से हमारी smoothie का स्वाद और बढ़ जाएगा। ये हमारी smoothie तैयार हो गई है। अब इसमें हम थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देते हैं और मिला देते हैं। ये बहुत ही पौष्टिक smoothie है। अब इसे ग्लास में या कटोरी में डालकर परोसिए और इसमें ऊपर से आप अपनी मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं।